जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका इक्यानवे अध्याय और उसका चौदहवां वचन। वचन कहता है, उसने मुझसे प्रेम किया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा पवित्र सामर्थी वचन अद्भुत है। दोस्तों, प्रेम क्या है? यीशु मसीह ने कौन सा प्रेम हमसे किया और किस प्रेम की बात वो यहाँ कर रहा है और कौन सा प्रेम वो हम में देखना चाहता है? वो किस प्रेम को हमारे अंदर देखकर हमें छुड़ाने की प्रतिज्ञा कर रहा है? परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा और उसने हमसे प्रेम किया। हालेलुया। पहला यूहन्ना चार का नौ क्या कहता है कि परमेश्वर का प्रेम हम में इसी से प्रकट हुआ कि परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को संसार में भेज दिया कि हम उसके द्वारा जीवन पाएं। हालेलुया। वो प्रेम जो हमें जीवन देता है, वो प्रेम जो हमें पापों श्रापों से मुक्त करता है, वो प्रेम जो हमें जीना सिखाता है, वो प्रेम जो हमें सत्य के बारे में बताता है, वो प्रेम जो हमें राह दिखाता है, वो प्रेम जो हमारे बंधनों को तोड़ता है, वो प्रेम जो हमें बुद्धि देता है, वो प्रेम जो हमें, हमें प्यार देता है, वो प्रेम जो हमें यीशु से मिलवाता है, वो प्रेम है। यीशु ने हमसे वो प्रेम किया है। यीशु ने हमसे जब प्रेम किया है तो अद्भुत अद्भुत उसने कुर्बानी की है, बलिदान किया है हमें पाने के लिए, हमें सुख देने के लिए, क्योंकि प्रेम भलाई है, प्रेम करुणा है, प्रेम दया है, प्रेम धीरजवंत है, प्रेम अपनी भलाई नहीं चाहता, प्रेम अधर्म नहीं करता है। प्रेम में जीवन है, प्रेम में ज्योति है, प्रेम में, प्रेम में सहनशीलता है, प्रेम में विश्वास है। लेकिन जब हम प्रेम करते हैं तो हमारा प्रेम स्वार्थ से भरा रहता है। हम कुछ पाने की आशा से परमेश्वर के चरणों में जाते हैं, हम कुछ लेने की आशा से परमेश्वर के चरणों में जाते हैं, लेकिन Bible कहती है प्रभु आपके दिल में, प्रभु आपके मन में वो प्रेम ढूंढ रहा है जो परमेश्वर ने आपसे प्रेम किया है। इसीलिए, इसीलिए उसने एक नई आज्ञा दी है हमें। हालेलुया। उसने एक हमें नई आज्ञा दी है। उसने क्या आज्ञा दी है? उसने आज्ञा दी है यूहन्ना तेरह चौंतीस में कि मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसे ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो। हालेलुया। वो प्रेम जो है उसने हमसे किया है। उसने कैसा हमसे प्रेम किया? उसने हमें पाने के लिए अपनी जान दे दी। उसने हमें पाने के लिए दर्द सहा, दुख सहा। उसने अपना जीवन नहीं जिया। उसने हमें पाने के लिए, वो राजा था और सेवक के रूप में उसने दुनिया में अपनी, अपनी जगह बनाई। सेवक के रूप में उसने जीना जीना बताया परमेश्वर ने। हालेलुया। इसलिए जब वो पतरस से मिला, यूहन्ना इक्कीस पंद्रह से लेकर हम अगर इक्कीस के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर यूहन्ना 21 में अगर हम जानेंगे तो यीशु मसीह पतरस से प्रेम के बारे में बात कर रहा है। और वो क्या बात कर रहा है, 15 से हम पढ़ेंगे तो अतः जब वे नाश्ता कर चुके तो यीशु ने शमौन पतरस से कहा, हे शमौन यूहन्ना के पुत्र, क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम करता है? किससे बढ़कर? यहाँ किसकी बात कर रहा है यीशु? उन चीज़ों से जिसके लिए वो भटक रहा है। यीशु मसीह के साथ चलते चलते पतरस ने लोगों को जिंदा होते हुए देखा, चंगाई पाते हुए लोगों को देखा, कोढ़ियों को शुद्ध होते हुए देखा, यीशु मसीह को पानी पे चलते हुए देखा। वो खुद पानी पे चला, लेकिन फिर भी वो यीशु मसीह के जिंदा होने के बाद भी वो मछली पकड़ रहा है, उस शरीर का काम कर रहा है। यीशु मसीह ने उसे क्या कहा था कि तू आज से मछली पकड़ने वाला नहीं, लेकिन तू मनुष्य को पकड़ने वाला होगा। इसलिए यीशु मसीह पूछता है कि तू इनसे ज़्यादा मुझसे प्यार करता है, इन मछलियों से, इस शरीर से, इस सुख से, इस भूख से, इन दोस्तों से, इन रिश्तों से तू मुझसे ज़्यादा प्यार करता है, क्योंकि अगर तू इनसे ज़्यादा प्यार करता है तो वही प्रेम है। हमारे जीवन में वही प्रेम सत्य रखता है कि हम दुनिया से ज़्यादा परमेश्वर से प्यार करें। हमारा कोई भी रिश्ता परमेश्वर के प्यार के आगे ऊंचा नहीं है। हमारा रिश्ता परमेश्वर का रिश्ता सब रिश्तों से ऊपर है। हालेलुया। यही प्रेम है, यही प्रेम है जो हमें सिखाता है यीशु के साथ चलने का। यही प्रेम जो हमें साहस देता है, यही प्रेम जो हमें शक्ति देता है, यही प्रेम हमें ज्ञान देता है, यही प्रेम जो हमें बुद्धि देता है। और कहता है वो प्रेम कि हम यीशु के साथ उसी तरह चलें जैसा यीशु मसीह हमारे लिए जिया है। उसने जो प्रेम हमें सिखाया है वो प्रेम हमारे अंदर बना रहे मेरे भाई मेरी बहन, और इसी प्रेम को लेते हुए अपने जीवन को चलें। इस अंतिम समय में हम अपने प्रेम को कम ना होने दें, हम कम ना होने दें। इसलिए प्रार्थना करते रहें कि वो हमें ज्ञान मिलता रहे, वो हमें बुद्धि मिलती रहे, हमारी संगति उन लोगों के साथ हो जिनके पास परमेश्वर का प्रेम है, जो परमेश्वर की उपस्थिति को विशेष महत्व देते हैं। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं कि हम परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करें और उस प्रेम को अपने अंदर बनाए रखें जैसा यीशु चाहता है, और तब वो हमें छुड़ाएगा और आशीष देगा, ऊंचे स्थान पर रखेगा। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।